दोस्तों, अगर आप भी एक WhatsApp यूजर है और आप WhatsApp का यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप में से मैक्सिमम लोगों ने पिछले दो तीन दिनों के अंदर WhatsApp की तरफ से जैसे ही आपने WhatsApp को ओपन किया होगा तो ऐसा एक नोटिफिकेशन देखा होगा। अब यहां पे आपको मिला होगा नॉट नाउ का ऑप्शन और यहां पे मिला होगा एक्सेप्ट या फिर एग्री का ऑप्शन। अब ये क्या चीज है, अगर आप इसको डिटेल में समझेंगे तो यहां पे एक चीज लिखी गई है 8 फरवरी 2021, जो कि अगले महीने है, सिर्फ 30-31 दिन बाकी है। अगर आप इन चीजों को एग्री नहीं करोगे तो आपका अकाउंट डिलीट कर दिया जाएगा और आप अपने अकाउंट को नहीं चला पाओगे। अगर आप इन चीजों को एक्सेप्ट कर लेते हो तो यहां पे आपकी प्राइवेसी को बहुत ज्यादा रिस्क है। WhatsApp A to Z data आपका यहां पे लेने वाला है। ये सारी डिटेल्स मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। इसके ऊपर मैंने पिछले दो दिनों के अंदर काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली है और आज की वीडियो के अंदर मैं आपको वही बताने वाला हूं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब ये नोटिफिकेशन सबको आया होगा, सो इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करते हैं और बस एक बार इसको रीड मार के दिखाता हूं और फिर आपको बहुत डिटेल चीजें बताता हूं। WhatsApp is updating its terms and privacy policy. Key updates includes more information about. अब आपके बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन और लेगा। WhatsApp services and how we process your data, how businesses can use Facebook hosted service to store and manage their WhatsApp chats. ठीक है, अब फेसबुक जो है, जो WhatsApp का मालिक है, ये सारी चीजें आपकी लेने वाला है यहां से सारी इंफॉर्मेशंस। अब यहां पे ये चीजें हैं, देखो यहां पे क्या लिखा हुआ है, you can also visit help centre if you would prefer to delete your account and would like to more information. इन्हें फर्क नहीं पड़ता उन चीजों से, ठीक है। अगर आपको यूज करना है तो भाई आपको 8 फरवरी से पहले एक्सेप्ट करना है, वरना आप अकाउंट डिलीट कीजिए, वरना ये खुद कर देंगे। अब यहां पे डिटेल्स की अगर बात करूं तो मैंने यहां पे बहुत डिटेल में सारी चीजें लिखी हुई है। जो फेसबुक का मैसेजिंग सर्विस है, जो WhatsApp है, जो फेसबुक उसका मालिक है, वो आपको अगले महीने से फोर्सफुली अपनी पॉलिसी जो है एक्सेप्ट करवाएगा। की अपडेट्स क्या है उसके, concern how it processes user data, how business can use Facebook hosted service to store manage their WhatsApp chats. इन सारी चीजों को इग्नोर मारे। अब यहां पे आते हैं, the mandatory changes allow WhatsApp to share more user data. अब WhatsApp क्या करेगा, आपके जो डेटा होते हैं ना, जो आप WhatsApp पे चीजें करते हो, वो और चीजें स्टोर करके फेसबुक को दे देगा परमिशन आगे यूज करने के लिए, और सारा कुछ फेसबुक के ऊपर चले जाएगा। क्या क्या स्टोर होगा इसमें, आपकी रजिस्ट्रेशन डिटेल, आपका फोन नंबर क्या है, आपका नाम क्या है, ईमेल एड्रेस क्या है उस डिवाइस में, कब आपने किस तारीख को किस डेट पे अपने WhatsApp को ओपन किया, रजिस्टर किया, कितनी देर तक आपने WhatsApp को यूज किया हर दिन, आपका फोन नंबर, ट्रांजैक्शन डेटा, अगर आप WhatsApp बिजनेस या बिजनेस WhatsApp चला रहे हो तो पेमेंट का एक ऑप्शन मिला होगा, किस किस को आपने पे किया, कस्टमर की क्या डिटेल है, क्या बाय किया गया, वो सारी चीजें, service related information, interactions on platform, आपने किससे वीडियो कॉल की, ऑडियो कॉल की, किससे क्या बात की, चैट्स तो वहां मेंशन ही है, मैनेज देयर WhatsApp चैट्स, वो इंफॉर्मेशन भी अब ये लेने वाले हैं। मोबाइल के डिवाइस की इंफॉर्मेशन, आप कौन से मोबाइल से WhatsApp चला रहे हो, वो पूरी इंफॉर्मेशन इंक्लूडिंग उसका आईपी एड्रेस, वो भी उनके पास जाने वाला है। ये बहुत ज्यादा डिटेल होती है, ए टू जेड, कुछ बचा ही नहीं इसके अंदर। In its update policy, updated policy, the company expands on the information you provide. अब कंपनी ने कहा और भी इंफॉर्मेशन हम लेने वाले हैं, जैसे कि आपने किस किस को पेमेंट किया, कितना किया, ट्रांजैक्शन इंफॉर्मेशन, क्या परचेज किया, कब परचेज किया, एफिलिएटेड कंपनीज क्या क्या है उसके थ्रू, वो सारी चीजें, और भी बहुत सारी चीजें देखते हैं आगे। अब WhatsApp इसके ऊपर क्या स्टेटमेंट देता है वो आप थोड़ा सही तरीके से सुने। We collect information about your activity, even आप क्या कर रहे हो, मान के चलिए ना, ये आपकी लोकेशन वगैरह भी उठा लेगा, पूरी एक्टिविटी ए टू जेड आप क्या कर रहे हो WhatsApp के ऊपर, ये रिकॉर्ड करने वाले हैं, मॉनिटर करने वाले हैं और स्टोर करके फेसबुक को पास करने वाले हैं। जैसे कि services related to diagnostic and performance information, this include information about your activity including how you use our service, आप कैसे WhatsApp को यूज कर रहे हो। यूज सर्विस सेटिंग, आप सर्विस के सेटिंग को कैसे यूज कर रहे हो, WhatsApp की जो सेटिंग होती है, प्रोफाइल पिक्चर आपका पब्लिक है, क्या है क्या नहीं है, किसको आपने ब्लॉक कर रखा है, हाइड कर रखा है, वो सारी information. How you interact with other using service, अब आप बाकी लोगों से कैसे इंटरेक्ट कर रहे हो, वो कुछ भी हो सकता है, audio call, video call, messages, सारी चीजें। और क्या क्या इंक्लूडेड है उसके अंदर, including when you interact with a business, अगर आपका बिजनेस अकाउंट है, कब आपने किससे इंटरेक्ट किया वो भी, एंड द टाइम, उसका टाइम भी, फ्रीक्वेंसी भी, कितने बार आप किससे बात कर रहे हो, वो सारी चीजें, and duration of your activity interaction, और वो पूरा डिटेल, आप एक बंदे से दिन में कितने टाइम तक बात करते हो, वो पूरा duration, log files, diagnostic, crash, website, कहीं से भी आप करो बेसिकली वो सारा चीज इनके पास जाने वाला है। This also includes information about when you register to use our service, कब आपने WhatsApp स्टार्ट किया, the feature you like our messaging, calling, status, group, including group name, group का पिक्चर, डिस्क्रिप्शन जाहिर सी बात है मेंबर भी रहेगा, payment, business feature, profile photo, आपकी अबाउट डिटेल इंफॉर्मेशन, आप कब ऑनलाइन थे, कितनी देर ऑनलाइन थे, आपका लास्ट सीन क्या है, ये सारी की सारी चीजें अब WhatsApp जो है वो कलेक्ट करने वाला है और फेसबुक उसको परमिशन मिल चुकी है, दोनों एक ही की कंपनी है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन वो लेने वाले हैं। अब कुछ नहीं बचा प्राइवेसी के नाम पे, एंड टू एंड एनक्रिप्शन के नाम पे। सो ए टू जेड आपकी डिटेल शेयर की जाएंगी और इसका यूज किसी भी तरीके से किया जा सकता है। इट्स बेटर टाइम रहते आप Telegram पे शिफ्ट हो जाए और मेरे चैनल के Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में मैंने आपको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन बता दी है, आप इस बारे में क्या सोचते हैं नीचे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आप आईटी के स्टूडेंट हैं, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं, programming, software development, game development, web development, इन सब में इंटरेस्ट रखते हैं तो मेक श्योर चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन को जरूर एक बार चेक करें। बहुत सारी चीजों की प्लेलिस्ट बनी हुई है इंक्लूडिंग फाइनल ईयर प्रोजेक्ट्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, इन्फॉर्मेशन मिली हो, प्लीज लाइक करें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.